फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वर्ब। नीतू मैम की बुक प्लेन टू पैरामाउंट से हम लोग आज पढ़ेंगे और इस बुक में स्टार्ट किया मैम ने वर्ब चैप्टर से, जो कि चैप्टर फर्स्ट है। तो देखिए वर्ब के बारे में सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि वर्ब क्या होता है। तो वर्ब कार्य का होना या वर्ब वर्ब कार्य का होना दर्शाता है, ठीक है। अतः वर्ब को हम डूइंग वर्ब भी, डूइंग वर्ड भी कहते हैं, क्योंकि डूइंग वर्ड मतलब जो कार्य जिससे होना पाया जाता है, ठीक है, जो काम को जो जिससे काम के होने का पता चलता है उसे हम वर्ब कहते हैं। और वर्ब टू पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, एक होता है हमारा हेल्पिंग वर्ब, दूसरा होता है मेन वर्ब, ठीक है। ये हमारा हेल्पिंग वर्ब होता है एंड ये मेन वर्ब होता है। जो हेल्पिंग वर्ब होता है वो भी टू पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, एक होता है मोडाल्स, ठीक है, और एक होता है प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब, ठीक है। जो मॉडल जो मॉडल्स होते हैं वो क्या होते हैं, जो मॉडल्स होते हैं, मॉडल्स होते हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं, जो मेन जो मेन वर्ब के रूप में कार्य नहीं कर सकते इन्हें हम मॉडल्स बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि कैन हो गया, कुड हो गया, मे हो गया, माइट हो गया, शुड हो गया, वुड हो गया, और भी इसमें जो है और भी आगे आपको पढ़ाए जाएंगे, ठीक है। इन्हें बोलते हैं, ये होते हैं कंप्लीट कंप्लीट ये जो है इन्हें हम ये कंप्लीट मॉडल्स होते हैं, ठीक है, क्योंकि ये क्या करते हैं, ये कंप्लीट मॉडल्स होते हैं क्योंकि ये हेल्पिंग वर्ब के रूप में कार्य नहीं कर सकते हैं। और जो नीड हो गया, डेयर हो गया, यूज टू हो गया, ये जो है ये पार्शियल मॉडल्स होते हैं जो कि या तो मेन वर्ब के, या तो ये मेन वर्ब के रूप में भी कार्य कर सकते हैं और मॉडल्स के रूप में भी कार्य कर सकते हैं, या तो यूज टू जो होता है ये क्या होता है, ये मॉडल्स के रूप में भी कार्य कर सकता है एंड एडजेक्टिव के रूप में भी कार्य कर सकता है, ठीक है। तो ऐसे मॉडल्स जो मेन वर्ब या वर्ब के रूप में कार्य करते हैं, मेन वर्ब या जो है मॉडल्स के रूप में कार्य करते हैं, वो उसमें से हो गया नीड हो गया, डेयर हो गया, ठीक है। और जो यूज्ड टू होता है वो मॉडल्स के रूप में एंड एडजेक्टिव के रूप में कार्य कर सकता है। उसके बाद उसके बाद हम लोग देखते हैं प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब। इसमें कौन कौन से आते हैं, इसमें आते हैं जो हेल्पिंग वर्ब एवं मेन वर्ब के रूप में कार्य करते हैं। ये हेल्पिंग वर्ब भी के रूप में भी कार्य कर सकते हैं एंड मेन वर्ब के भी रूप में काम कर सकते हैं। जैसे कि we do, B हो गया, डू हो गया एंड have हो गया। इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, अभी के लिए इतना ही। अब जानते हैं मेन वर्ब क्या होता है। तो मेन वर्ब जो होता है वो जो है वर्ब वर्ब में मेन होता है, ठीक है, मुख्य क्रिया के रूप में प्रयोग आते हैं, ठीक है। इनसे जो है पता लगता है कि हमारी मुख्य क्रिया मुख्य क्रिया के बारे में पता लगता है, इन्हें हम बोलते हैं मेन वर्ब, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि ऑक्सिलरी वर्ब जो होते हैं वे वर्ब जो अन्य वर्ब के साथ प्रयुक्त होते हैं उन्हें हम ऑक्सिलरी वर्ब कहलाते हैं, ठीक है। और ऑक्सिलरी वर्ब का दूसरा ना, दूसरा नाम होता है हेल्पिंग वर्ब, इन्हें हम लोग हेल्पिंग वर्ब भी कहते हैं, ठीक है।